खैर चलें हम चलते हैं फिर डायरेक्टली Adobe animate पे और फिर जो है देखते हैं कि क्या क्या कुछ है। आपके जो क्वेश्चंस हैं I hope आपने लिख लिए होंगे जो आपने पूछने हैं। चलें, I hope आपको स्क्रीन नज़र आ रही है।
जी विजिबल है।
जी सर, आ रही है बिल्कुल।
ओके ओके ओके, चलें तो मैंने रिकॉर्डिंग लगा दी हुई है, ठीक है। आ, अगर आप में से किसी को चाहिए होगी तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। चलें तो हम यस ओके, तो आपके जो जो क्वेश्चंस हैं आप मुझे बताते जाएं, मैं जस्ट ग्लव्स पहन लूँ अपने टैबलेट के और फिर हम देखते हैं क्या क्या कुछ करना है। जी अपने अपने आप इश्यूज बोलते जाएं जो जो आपको आ रहे हैं, अगर हैं तो हम डिस्कस कर लेते हैं, अदरवाइज़ बाकी मेरे पास जो कुछ है मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। जो मैंने आपके जो आपने मुझे share किए हैं प्रोजेक्ट्स, प्रैक्टिस प्रोजेक्ट्स, उसमें से मैं आपको बता दूंगा कि मैंने क्या फील किया है कि अभी कहाँ कहाँ कमी आ रही है। आज एक्चुअली ग्रुप में दो आसिफ हैं, अगर आपको आइडिया है तो। इन्होंने आज ये कार एनिमेशन बनाई थी, ये काफ़ी अच्छी थी, शायद आप लोगों ने भी देखी होगी, काफ़ी बेटर थी ये वाली।
जी बिल्कुल।
ओके, और बलवंत सिंह ने ये भेजा था, हाँ फ्लेम एनिमेशन बनाई थी, बस इसकी स्पीड थोड़ी सी फास्ट थी, स्लो करने की ज़रूरत थी, बट ये है कि फिर भी बेटर था, प्रैक्टिस में ये चलता है। ओके, बाकी मेरा ख्याल है अम, अभी जो हम मोहम्मद आसिफ हमारे साथ ज्वाइन है, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मुझे पर्सनली share की हैं, काफ़ी अच्छी थी वो वाली। या इसके अलावा भी कुछ आई थी कोई चीज़? नहीं। और जो आ, आसिफ भाई मैं आपको कुछ बताना चाहूँ जो मैंने नोट किया है, आ, आप आपको ना अभी typography के ऊपर ना थोड़ा वर्क करने की ज़रूरत है, क्योंकि जब हम क्लाइंट्स के साथ काम कर रहे होते हैं ना तो वो थोड़ी सी ना लश किस्म की typography मांगते हैं, मतलब वो जो आजकल काफ़ी ज़्यादा इन है, ठीक है।
जी।
तो उसमें से मैं आपको वो फॉन्ट्स बता देता हूँ जो आजकल क्लाइंट्स आपसे मांगते हैं, ठीक है। तो मैं यहीं से ही स्टार्ट कर लेता हूँ।
जी जी।
मैं सपोज एक वर्ड लिखता हूँ, आपने लिखा था स्पेशल ऑफर, चलें तो <clears throat> कुछ ऐसा टेक्स्ट जो है आपको आ, आपने लिखा हुआ था, ठीक है। अब उसमें जो टेक्स्ट मांगते हैं ना आपसे, आपका क्लाइंट मांग रहा होता है, जो आजकल काफ़ी ज़्यादा फॉन्ट्स इन हैं, वो कुछ ये वाले हैं, मैं कुछ गाइड कर देता हूँ आपको।
यहाँ पे आप आएंगे, कुछ तो आपको जो बिल्ड इन दिए गए ना उनमें से अगर बात करते हैं तो टॉप से अगर आप देखना देखना स्टार्ट करें तो यहाँ पे दो किस्म के होते हैं, सैरिफ और सैन सैरिफ का तो पता है ना आपको, इसका आइडिया है आपको?
नहीं जी, ज़रा बताओ। नहीं जी, नहीं।
चले मैं आपको यहाँ पे ही बता देता हूँ, एक्चुअली मैं गूगल पे बता देता हूँ आपको, ठीक है। हम गूगल पे देख लेते हैं सैरिफ और सैन सैरिफ का क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। गॉट it, okay. चलें सैंस एंड सैरिफ देख लेते हैं। Okay, sans and serif. Okay, मैं यहाँ से कोई भी जस्ट एक एग्जांपल के लिए हम इसको देख लेते हैं, राइट। ये यहाँ से अभी हम एक पिक्चर देख रहे हैं। बेसिकली जो सैंस होते हैं ना उसमें हुक्स नहीं होते, टेक्स्ट के साथ हुक्स नहीं होते, जैसे यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। देखिए जैसे इस टेक्स्ट ए के जो पाँव है ना यहाँ पर, ठीक है, जो इसकी जिसे आप कह सकते हैं लेग्स हैं, इसके साथ जो सैंस हैं उसके साथ ये इस तरह के नीचे स्पोर्ट्स नहीं है, ठीक है, जबकि जो सैरिफ होता है उसके साथ ये स्पोर्ट्स होती हैं। मेरा ख्याल आपको ये समझ आ गया है,
जी, जी।
ठीक है। तो आपने जो स्पेशल ऑफर लिखा हुआ था ना वो इस सैरिफ के अंदर था। नॉर्मली जो सैरिफ्स हैं ना वो इतने ज़्यादा टेक्स्ट के अंदर नहीं पसंद किए जाते, ठीक है। मतलब जो आपने बड़ा टेक्स्ट यूज़ किया होता है, ख़ास तौर पे हेडिंग जो होती है, जैसे मैं आपको अगर यहाँ पे दिखाऊं, क्योंकि ये क्लाइंट्स जो है ना इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा, जैसे ये आपने स्पेशल लिखा है, देखें इसके ऊपर ये ना यहाँ पे आपने जो यूज़ किया वो सेरिफ यूज़ किया हुआ है, ठीक है। तो ये हेडिंग के लिए ये नॉर्मली नहीं पसंद करते, मतलब जो क्लाइंट्स होते हैं। जैसे ये अभी जो मेरा लिखा हुआ है स्क्रीन के ऊपर, ये भी क्या है, ये सेरिफ में है। तो अब अगर मैं क्लाइंट को ये कोई चीज़ बना के दे रहा हूँ तो क्लाइंट मुझे कहेगा कि आपने क्या करना है, इसको इसके ऊपर जो टेक्स्ट है ना वो आपने सैन में कन्वर्ट करना है, क्योंकि ये ज़्यादातर आपने हेडिंग जितनी भी देखनी है देखी होंगी या अभी तक गौर नहीं किया तो अब आप कभी गौर कीजिएगा, ठीक है। आपको जितने भी ये टेक्स्ट मिलेंगे ना, ख़ास तौर पे जो हेडिंग में होते हैं वो कुछ ऐसे होते हैं, उनके साथ आ, ऐसा कोई कॉर्नर्स के ऊपर मतलब जिसे कह सकते हैं स्पोर्ट नहीं होती या बेस नहीं होती उसकी, ठीक है। मैं और यहाँ पे दिखाता हूँ, एक ये बहुत पसंद किया जाता है, इसको कहते हैं गोथिक गोथिक फॉन्ट कहा जाता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है ये। या इसके अलावा मैंने एक एक और इंस्टॉल किया हुआ है, इसको कहते हैं सुपर कूल। ये बेसिकली ये यूज़ किया जाता है कमर्शियल्स के अंदर। अभी मैंने कुछ दिन पहले एक कमर्शियल बनाई थी, इसको यूज़ करके ना हम नॉर्मली जो चीज़ बना रहे होते हैं वो ये होता है कि कमर्शियल्स बनाते हैं खाने पीने वाले, जिसमें आ, कोई क्या हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, ठीक है, या कोई फूड हो सकता है, उसके ऊपर ये वाला हम टेक्स्ट अप्लाई करते हैं। इसकी मैंने आपको एक वीडियो भी शेयर की थी, ठीक है, ये वाली सुपर कूल टाइप की। अच्छा, ये भी क्या है, ये सैंस में है। इसी तरह आ, अच्छा, अब एक और चीज़ है, जैसे मैंने एक यहाँ पे ये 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 इंस्टॉल किया हुआ है, ट्रिक टू द ट्रीट्स, ठीक है, ये एक ये वाला जो है अब ये क्या है, ये है सैन, सॉरी सैरिफ है ये वाला। अब ये वाला यूज किया जाता है वहां पर जहां पर आपने एंगर दिखाना हो, जहां पे आपने आग दिखानी हो, जहां पे आपने फाइट दिखानी हो, जहां पे आपने दो चीज़ों के दरमियान एक जिसे कह सकते हैं डिफरेंस दिखाना, वहां पे आपने क्या यूज़ करना होता है, आपने सैरिफ यूज़ करना होता है, ठीक है। ये छोटा सा इसमें डिफरेंस है जो कि जो डिज़ाइनर्स होते हैं उनसे उन, उन, उनके काफ़ी काम की चीज़ें हैं ये वाली, ठीक है। आपको जब बड़े बड़े क्लाइंट्स मिलेंगे ना, बड़ी कंपनीज मिलेंगी, तो आपसे ऐसी चीज़ें डिमांड करती हैं, ठीक है।
ठीक है।
हाँ, म- मतलब सैरफ सैरफ आपने वहाँ यूज़ करना है जहाँ पे दो ओपोजिट चीज़ें आपने दिखानी हो, ठीक है। ए- एक आपने सपोज कर लेते हैं, एक आपने अ, कोई चीज़ एंगर वाली दिखानी है, जैसे आपने अक्सर देखा होगा, मैं ए, मैं ना कुछ दिन पहले एक कमर्शियल के ऊपर बड़ा गौर कर रहा था, उससे स्प्राइट की एक कमर्शियल आती है, उसमें एक साइड भी दिखाया जाता है कि अ, जो स्प्राइट आती है वो बड़ी ही कूल टाइप वो दिखाते हैं, ठीक है। उसके ऊपर जो उन्होंने टेक्स्ट यूज़ किया होता है, अ, जो उसका फॉन्ट है वो है सैन, जबकि उसके साथ ही जब वो अपने कानों को हाथ लगा के मिर्ची शो कर रहे होते हैं कुछ खा खाने के बाद, जब मिर्ची लगती है तो वो दिखाते हैं कि आप स्प्राइट पी रहे हैं, ठीक है। तो स्प्राइट जो है वो सैंस में दिखाई जाती है फॉन्ट्स में, जबकि जो सैरिफ है वो दिखाया जाता है कि वो एक आग जब फायर दिखाते हैं लिखा हुआ, तो उसके साथ ये सैरिफ यूज़ किया जाता है। आप कभी इसके ऊपर गौर कीजिएगा, ठीक है। ये आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें लगेंगी ये वाली, ठीक है।
इंशाल्लाह अब मैं गौर करूंगा इस पे।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलिए, मैं ये मैंने आपको उस वक्त नहीं बताया, मैंने कहा चलें ये आ, सबके साथ ये शेयर हो जाएगा। जितने भी हेडिंग्स यूज़ होंगी ना उसमें आपने हमेशा देखना है, जैसे ये दिखाया गया, देखिए हेडिंग है ये वाली काफ़ी बड़ी सी, तो इसके अंदर सैंस यूज़ किए गए हैं, सेरिफ नहीं यूज़ किया गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे भी अभी कुछ दिन पहले मेरी मेरी नज़र के सामने से चीज़ें गुजरी थी, मैं एक कमर्शियल देख रहा था, वो खाना दिखा रहे थे, एक साइड पे खाना खाया है तो वो फायर दिखा रहे थे कि वो उसे मिर्चें लगी हैं, तो उसके अंदर ये डिफरेंट दोनों चीज़ें मैंने नोट की थी।
सर यूट्यूब पे सर्च करें शायद आहद रजा का वो ऐड था जो आप कह रहे हैं शायद।
आ, किसका?
अहद रजा का जो है ना अहमद रजा ऐसा का नाम है वो अहद वफा ड्रामा में एक आता है जो है हीरो।
हाँ वही वाला वही वाला वही वाला जो अ, जिसका भी कुछ दिन पहले एक एक बड़ा मशहूर सा ड्रामा था।
आप पाकिस्तानी पाकिस्तानी ऐड में थे ये ये शायद ये जो आपने अभी ऐड देखा
जी जी।
हाँ ये
शायद पाकिस्तानी
जी जी
वाला ये वाला
में।
यही यही है यही है।
ये वाला ये वाला, जी जी बिल्कुल यही भाई था, इसी की वो कमर्शियल है। हम इसकी दे स्प्राइट में ही ना, मुझे याद है स्प्राइट थी वो, यस स्प्राइट ऐड था वो।
स्प्राइट में भी है ड्यू में भी है सर।
ड्यू में नहीं देखा मैंने इसे ना, स्प्राइट में देखा है, स्प्राइट में आ, यही वाला था, ये दानियाल ज़फ़र है। चलें, मतलब मेन चीज़ आपको समझ आ गया ना जो मैं जो मैं कहना चाह रहा हूँ। इसमें इसमें सारे ये ये ज़रा गौर करेंगे, देखें जितने भी हेडिंग्स इसके ऊपर हैं, जितना भी कुछ यूज़ किया गया है, ये यूज़ किया गया सैंस में, इसके अंदर सेरिफ नहीं यूज़ हुआ, ठीक है, यहाँ पे नहीं यूज़ किया गया। खैर, तो पहले एक वक्त हुआ करता था जब सेरिफ यूज़ होता था, आज से कोई तीस चालीस साल पहले। इवन आपकी जो बुक्स हैं, जो पुरानी बुक्स हैं, उसको आप कभी देखें, अगर आप नॉवेल्स पढ़ते हैं, जैसे आजकल मैं एक अटोमिक हैबिट के नाम से एक नॉवल पढ़ रहा हूँ, तो उसके अंदर जितनी भी वर्डिंग है वो सारी की सारी जो है ना वो सेरिफ उस, उस पर बनाई गई है। लेकिन आजकल जो पसंद किया जाता है वो सैंस किया जाता है, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक और भी बड़े मज़े का एक इंस्टॉल किया था, आ, उसका नाम I think fatal something था, ऐसा कुछ करके, वो भी बहुत मज़े का था। वो मैंने एक क्लाइंट के लिए रेडी किया था, मेरा ख्याल है मैंने आपको उसी की वीडियो भी शेयर की थी, शायद मैंने आसिफ भाई को शेयर की थी या अपने ग्रुप में शेयर की थी। तो जितने भी आपने नोट किया होगा, मोस्टली जो यूट्यूबर्स हैं वो जो यूज़ करते हैं ना, टेक्स्ट यूज़ करते हैं, या मैं अपने thumbnails में यूज़ करता हूँ, वो जो टेक्स्ट है वो मोस्टली मैं यूज़ करता हूँ, यहाँ पर है आ, ये वाला, ये सॉरी इससे ऊपर है, ये मैं यूज़ करता हूँ। इरेज, इरास इसको पढ़ लें या इरेज पढ़ लें, बोल्ट आईटीसी के नाम से एक ये यूज़ करता हूँ। एक मैंने ये कमर्शियल के लिए यूज़ किया था फैटल फाइटर के नाम से, इसकी मैंने आपको ये भी वो की थी, वीडियो भी शेयर की थी शायद, ठीक है। ये वाली, ये यू, ये यूज़ किया जाता है जब आपने आ, दिखाना हो एग्रेशन को, ठीक है। जब आप कभी में भी आपने कभी गौर किया हो, इस तरह के टेक्स्ट यूज़ किए जाते हैं जब फाइट दिखाई जाती है, जब खेल दिखाए जाते हैं, ठीक है, वहाँ पे इस तरह के टेक्स्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। बाकी आप गूगल करेंगे ना, आप डिफरेंट फॉन्ट्स का भी यूज़ करते हैं, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पे थोड़ी थोड़ी करके हिस्ट्री लिखी होती है, या मैं आपको वो शेयर कर दूंगा। तो इस तरह ये होगा कि आपको कभी क्लाइंट अगर बड़े अप्रोच करते हैं तो आपको पता हो कि कौन सा टेक्स्ट जो है ना हमने कहाँ पे यूज़ करना है, ठीक है। इसके अलावा आ, मैंने इतना ज़्यादा कोई मेन चीज़ मतलब फील नहीं की अभी। typography के बारे में आसिफ भाई को ये बस गाइड करना चाह रहा था। बाकी आप लोगों ने अभी मेरा ख्याल है प्रोजेक्ट्स नहीं शेयर किए, बस एक और आसिफ भाई उन्होंने शेयर किया था, तो वो तो उसका था, कार का था, इतना ज़्यादा उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं थी। कुछ और आपके माइंड में है जो आपने क्वेश्चंस लिखे हों तो आप मुझे बता दें, मैं आपको उसका आंसर कर देता हूँ। कोई इशू आ रहा हो आपको?
एक तो वो इशू मैंने आपको बताया था ना कि जब हम इनको कंट्रोल बी कर लेते हैं ना टेक्स्ट को, तो दोबारा हम उनको ऐड नहीं कर सकते।
हम्म, ठीक है
इसी तरह कंट्रोल बी करते हैं तो वो ग्रेडियंट जो है ना वो कल नहीं आ रहा था, इशू था।
जी जी।
देखिए ग्रेडियंट जो है ना, मैं यहाँ पे बताता हूँ, दो किस्म के यहाँ पे इस Adobe Animate के अंदर आपको दो किस्म के फंक्शंस मिलते हैं।
कि ग्रेडियंट।
यहाँ पर बेसिकली जो फंक्शन, एक फंक्शन है, आ, मैं लिख देता हूँ, ब्लैक से लिख देता हूँ, पेन से लिख लेता हूँ, ठीक है। ये Adobe Animate के अंदर दो फंक्शंस हैं जब भी आप वर्क करते हैं। एक है स्ट्रोक्स का फंक्शन, ठीक है, एक स्ट्रोक्स है, मेरा ख्याल है ये नज़र आ रहा है, नहीं तो मैं इसको थोड़ा सा थिक कर लेता हूँ, ओके। एक है स्ट्रोक्स और दूसरा है फिल्स, ठीक है। अब आपके सामने ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ है ना, जिसका जो कि स्पेशल ऑफर लिखा हुआ है, ठीक है, ये जो अभी तक लिखा हुआ है ये है स्ट्रोक्स, ठीक है, या इसको ऑब्जेक्ट्स भी कहते हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। अब ऑब्जेक्ट की ये पहचान होती है कि अगर आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, तो उसके ऊपर ब्लू क्या आते हैं, सिलेक्शन टूल जब आप लेंगे तो उसके ऊपर ब्लू एक सर्कल आता है या बॉक्स आता है, जैसे यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, ठीक है। अब ये जो लेटर्स हैं ये अलग-अलग क्या हैं, ये यहाँ पे अरेंज हो चुके हैं और इन सब के ऊपर आपको एक ब्लू बॉक्स नजर आ रहा है, नजर आ रहा है ना। बेसिकली ये शो करता है कि बेसिकली ये शो करता है कि ये इनके ऊपर फिल अप्लाई नहीं हो सकता, क्योंकि ये क्या हैं, ये हैं स्ट्रोक्स या ये हैं ऑब्जेक्ट्स।
जी।
अब ये सारे का सारा क्या है, ये है स्ट्रोक्स या इसको कहते हैं ऑब्जेक्ट्स, ठीक हो गया। अब स्ट्रोक्स या जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनके ऊपर अगर आपने कोई कलर चेंज करना है तो आप जस्ट क्या कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज पैनल से ये फिल जाके जो उनका डेडिकेटेड फिल है वो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, आप यहाँ से इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। बट जो आप ग्रेडियंट की बात कर रहे हैं, एक मिनट, किसी ने ज्वाइन तो नहीं किया, चलें हो गए, ऑन जाफरी आ गए, अभी फिर कोई और लीव कर गए हैं, खैर इंटरनेट का कोई मे बी इशू हो उनकी तरफ। ओके, अच्छा ये अभी क्या है, स्ट्रोक्स हैं या इसको कहते हैं ऑब्जेक्ट्स। अब अगर मैं इनमें से किसी एक को क्या करता हूं, मैं चले इस ऑफर को, मैं इस ऑफर को सिलेक्ट करके इसके ऊपर एक मरतबा फिर कंट्रोल बी करता हूं। पहले मैंने एक मरतबा कंट्रोल बी किया है तो ये सेपरेट लेटर्स में कन्वर्ट हो गए हैं। अब मैं इनको एक मरतबा फिर क्या करता हूँ, मैं इनके ऊपर कंट्रोल बी करता हूँ। Now offer जो है वो फिल में कन्वर्ट हो गया। मैं इसको भी कुछ ऐसे एरो बना के शो कर देता हूँ ताकि आपको आइडिया रहे। ओके, जो बेसिकली अब ऑफर लिखा गया है वो है फिल में, जबकि जो स्पेशल है वो है स्ट्रोक्स में, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा मजीद गाइड करता हूँ कि इन दोनों का मतलब क्या है। मैं इसको थोड़ा सा ड्रैग करके नीचे लेके आता हूँ और इसको मैं और नीचे लेके आता हूँ। अब अगर मैं इसको थोड़ा सा सिलेक्ट करता हूँ, देखिए मैं अगर स्पेशल को हाफ सिलेक्ट करता हूँ यहाँ तक, ठीक है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट सारे का सारा सिलेक्ट होगा। इसको मैंने हाफ सिलेक्शन बना के छोड़ा, ये देखिए छोड़ दिया, तो ये सारा सिलेक्ट हुआ। इसको मैं ड्रैग करके नीचे लाया तो सारा आ रहा है। बट जो फिल है, फिल क्या होता है, जब जहां तक मैं इसको सिलेक्ट करूंगा वही नीचे आएगा। अगर मैं इसको यहां तक सिलेक्ट करता हूं तो जस्ट यही पार्ट नीचे आएगा, ठीक है। तो पहली बात ये आपको समझ आ गया कि फिल और स्ट्रोक में क्या डिफरेंस है या फिल और ऑब्जेक्ट में क्या डिफरेंस है, ये समझ आ गया।
जी।
ओके अच्छा अब अगर मैं इसको ऑफर को सिलेक्ट करके नीचे की तरफ लाता हूँ, अब मैं इन दोनों में आपको डिफरेंस दिखा देता हूँ थोड़ा सा। मैं ऑफर को यहाँ रख लेता हूँ। अब देखें, अब मैं इसको स्पेशल को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, कलर्स में जाता हूँ, यहाँ पे मेरे पास कलर जो पैन, पैनल है वो यहाँ पे पड़ा हुआ है इस साइड पे, ठीक है। मैं यहाँ पे जाता हूँ तो यहाँ पे अगर जाकर मैं इसके ऊपर लीनियर ग्रेडियंट अप्लाई करता हूँ, देखें ये अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। ये इसके ऊपर क्या आ रहे हैं, टॉप पे देखें फिल कलर इसके ऊपर तीन डॉट्स आ रहे हैं, ये नजर आ रहा होगा टॉप पे, नजर आया?
जी जी।
इसका मतलब है मुझे ये सॉफ्टवेयर कह रहा है कि भाई आपने जो चीज सिलेक्ट की है उसके अंदर जस्ट सॉलिड कलर फिल हो सकता है। मैं जितना मर्जी ग्रेडियंट के ऊपर क्लिक करता रहूं, ग्रेडियंट कलर यहाँ पे सिलेक्ट नहीं होगा, क्योंकि जो ग्रेडियंट है, gradient is only for the fills, ठीक है। ग्रेडियंट किसके लिए है? ग्रेडियंट, ग्रेडियंट जो है वो ओनली फॉर द फिल्स है। देखें अब मैं यहाँ पे जो लिख रहा हूँ वो बेसिकली फिल में है, मतलब जो मैं, जो क्लासिक ब्रश टूल है वो जिस मोड पे काम करता है उस मोड को कहते हैं फिल, फिल का ऑप्शन है वो वाला, ठीक है। अब देखिए मैं जो, मैं जो ग्रेडियंट लिखना चाह रहा था वो किस में आ रहा है, वो ग्रेडियंट कलर में आ रहा है। मैं दोबारा इसको थोड़ा सा एक्सप्रेस करता हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि जो ग्रेडियंट्स हैं, ग्रेडियंट हमेशा होता है, gradient is applied, applied on fills, ये फिल्स के ऊपर अप्लाई होता है, सही हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इसके ऊपर अप्लाई करूंगा, क्योंकि मैंने ऑफर को क्या किया हुआ था, मैंने इसको दो मरतबा ब्रेक अपार्ट किया है, now it is in fills, या यूं कह सकते हैं ये फिल में जा चुका है, ये अब ऑब्जेक्ट नहीं है, स्ट्रोक नहीं है। इसके ऊपर जाकर अगर मैं कलर पैनल चूज करूंगा, उसे जाकर ग्रेडियंट अप्लाई करूंगा तो वहां ग्रेडियंट अप्लाई हो जाएगा। मैं जो भी ग्रेडियंट कलर सेलेक्ट करूंगा ये क्या हो जाएगा, आसानी से इसके ऊपर ये अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। ये देखें मैंने यहाँ पे रेड कलर, चले मैं इसको चूज कर लेता हूँ, ठीक है। एक साइड पे मैं चूज कर लेता हूँ, मान लेते हैं मैं चूज करने वाला हूँ ब्लू कलर, और दूसरी साइड पे मैंने चूज किया है कौन सा, मैंने इसको चूज किया है आई थिंक ऑरेंज है ये वाला, ठीक है, या येलो है। अब जबकि ये वाला क्या है, ये जो स्पेशल लिखा हुआ है ये स्ट्रोक्स में है, तो स्ट्रोक के ऊपर ये अप्लाई नहीं होता, ठीक है। अब क्या अप्लाई नहीं होता, ये इसके ऊपर ग्रेडियंट अप्लाई नहीं होता, ना ही लीनियर ग्रेडियंट अप्लाई होता है और ना ही इसके ऊपर जिसको हम कह सकते हैं सर्कुलर या फिर रेडियल ग्रेडियंट जो है। तो अब समझ आ गई, मेरा ख्याल है कि फिल्स में और स्ट्रोक्स में क्या डिफरेंस है।
जी क्लियर है।
ओके गुड। और कोई क्वेश्चन हो इसके अलावा, आप में से किसी का कोई और क्वेश्चन है तो? आ, जी शरीफ भाई आपका कोई है क्वेश्चन?
हाँ। नहीं मेरा नहीं है कोई भी सवाल नहीं मेरा।
अच्छा सही। आ, वैसे अभी तक आपको आ, जी जी जी
अनम भाई मैं आपको आप वो पेन टूल के बजाय इसका लाइन टूल इस्तेमाल करें वो अच्छा होता है पेन टूल काफी।
हाँ, लाइन टूल बेसिकली शेडिंग के लिए मैं काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता हूँ। आज भी मैंने यूज़ किया, मैं आपको दिखाता हूँ। आज मैं आ, ये इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा था।
मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ कि मेरी आज कारिस्तानी क्या रही है सारा दिन में। वो ये था कि ये एक पोइम बनानी है जिसमें ये चूज़े हैं बहुत सारे, अभी तो मैंने जस्ट ये कुछ चार पांच ही बनाए हैं, ठीक है। अभी ये चूज़े हैं, ये इस भाई साहब से खेलते हैं, ठीक है। एक, एक क्या है ये, हाँ, जस्ट, जस्ट एक पोइम है, छोटे बच्चों की पोइम है, ठीक है। तो मैं आज सुबह से इसी के ऊपर काम कर रहा था। खैर अभी इसमें मैंने साउंड नहीं डाला, ठीक है। अभी जस्ट मैंने क्या किया, हल्का फुल्का से इनको एनिमेट किया है। अभी जस्ट इनको मैंने उड़ाना है, भगाना है और इस भाई साहब को भी मूव कराना है। अभी इस बच्चे को भी मैंने एनिमेट नहीं किया, जस्ट एक ही जगह पे खड़ा हुआ, जस्ट इसके आईज़ की जो प्यूपल है वो मैंने इधर उधर की हैं, ठीक है। खैर वो मैं सारा दिन आज इसी के ऊपर ही लग गया मेरा। खैर वो अभी बहुत कुछ कर लिया।
शानी भाई इसमें आप वॉइस ओवर खुद ही देंगे, क्या करेंगे वॉइस ओवर का?
नहीं, आ, बेसिकली ये जो आ, होते हैं ना, ये जो क्लाइंट्स हैं ये हमें वॉइस ओवर खुद देते हैं, ठीक है। पूरी की पूरी एक पोइम होगी जो किसी सिंगर ने पढ़ी होगी, उसके पीछे आ, पूरा म्यूजिक होगा, ठीक है। तो वो इन्होंने मुझे दी हुई है, तो वो मैं क्या करूँगा इसके अंदर यहाँ पे लगाऊंगा। यहाँ लगाने के बाद जो है, आ, चूँकि वो मेरे माइंड में है, मैंने उसको तीन चार पाँच मरतबा सुना है, तो मुझे आइडिया है कि उसके अंदर क्या क्या चल रहा है। तो उस लिहाज से मैंने करेक्टर रेडी कर लिया है, एनिमेशन कर ली है थोड़ी बहुत। अभी जो करेक्टर को एनिमेशन देनी है, उसको एक्सप्रेशन देने है, वो अलग से हैं, ठीक है, वो अभी मैंने देने हैं उसको। तो बाकी जो है इसके अंदर मैंने जस्ट साउंड ऐड करना है और एनिमेशन पहले से हुई होगी और इसको मैंने उस क्लाइंट को प्रोवाइड कर देना। वो सारी वॉइस ओवर खुद देते हैं, ठीक है।
अच्छा, ये ये जो आपने वीडियो बनाई है ना, हम आपके लेक्चर सुन के ये कितने टाइम तक, कितने लेक्चर तक मतलब इस काबिल हो जाएंगे कि हम इस तरह की वीडियो या ट्यूटोरियल?
हम्म, हम्म। अ, अभी जो हमारा स्टार्ट हो रहा है ना, अभी हमारा स्टार्ट हो रहा है, अ, मतलब कल हमारी आनी है फिफ्टीन और सिक्सटीन वीडियो आनी है, ठीक है। ये भी अभी इसमें सॉफ्टवेयर अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन जैसे ही सेवनटीन से ऑनवर्ड, सेवनटीन से लेकर थर्टी टू जो वीडियोस है ना, थर्टी टू वीडियो मतलब लेवल टू जो है वो सारा इन्हीं के बारे में है, जिसमें आपको करेक्टर्स के एक्सप्रेशन, करेक्टर कैसे मूव करेगा, कैसे बातें करेगा, कैसे आपने उनको रिग करना है, अगर उसमें कार्टून्स, उस कार्टून के अंदर कोई, अ, मतलब जैसे अभी चूज़ा सा है, ठीक है, तो बेसिकली चूज़े की जो टांगे हैं ना वो बार बार अगर आपने नोट किया हो वो हिल रही हैं, बेसिकली ये सिंबल बनाया गया है, ठीक है। अगर आपने ज़रा नोट किया हो, जो इस चूज़े की टांगे हैं वो देखें बार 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 एक ही जगह पे हिल रही हैं, ठीक है। बाद में इनको मैं स्टॉप कर लूँगा, बट अभी ये सिंबल बना के लगाया गया है, क्योंकि आपको पता है सिंबल के अंदर जो चीज़ें हैं वो एक जगह से दूसरी जगह क्या करती रहे, मतलब एक ही जगह पे मूव कर देती हैं बार बार। अच्छा, एक और अभी, अ, क्वेश्चन पहले आपने, आप में से किसी ने पूछा था कि हमने जो सेकंड वीडियो इस कोर्स की थी, नहीं थर्ड वीडियो थी, जिसकी मैंने बेसिक प्रिंसिपल के बारे में बताया था कि एनिमेशंस के क्या होते हैं, शायद आपने वो नो, नोट किया था, किसी ने पूछा भी था कि वो कहाँ पे अप्लाई होगा।
तो अब
जी सर ऐसे ही है वो बॉल के जिसके अंदर आपने बताया हुआ सारा।
यस एग्जैक्टली एग्जैक्टली अब वो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, मुझे अभी नजर आ गया तो मैंने चले आपके क्वेश्चन का आंसर दे। देखें देखें अब ये क्या हुआ, मैंने यहाँ पे इस चूजे के ऊपर अप्लाई किया, जो ये वाला चूजा है, इसके ऊपर भी अप्लाई किया और इसके ऊपर भी अप्लाई किया, ठीक है, दोनों के ऊपर अप्लाई किया। अब देखो ये जब जंप लगाएगा ये नीचे की तरफ जाएगा, ये देखें नीचे की तरफ गया, इसने एनर्जी गेन की है फिजिक्स के रूल के मुताबिक। जैसे स्प्रिंग क्या होता है, पहले कंप्रेस होता है, फिर क्या होता है एक्सपैंड करता है और जंप लगा के चला जाएगा। ये देखें अब ऊपर गए तो ऊपर जाते हुए देखिए इसका साइज मैंने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, ठीक है। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि इसका जो साइज है वो क्या हुआ है, इस वाले चूजे से काफी लंबा हो गया है, ठीक है, चौड़ा नहीं हुआ बल्कि लंबा हो गया, ठीक है। अब ये यहाँ पे जैसे ऊपर जाके बैठा है तो ये दोबारा से क्या हो जाएगा, दोबारा अपने उसी साइज में आ जाएगा। ये देखें अब इसका साइज और इसका साइज बराबर हो गया, बट इसने जब नीचे से ऊपर की तरफ जाने लगा है तो उस वक्त क्या हुआ है, इसका साइज लंबाई में बढ़ गया। तो इसको कहते हैं, पहले क्या हुआ, ये स्क्वीज हुआ है नीचे जब यहाँ पे था, और ऊपर जाते हुए ये क्या हुआ है, स्क्वॉश हुआ है, ये फैल गया है लंबाई की तरफ। अब इसी तरह मैंने इसके साथ भी किया, जो नीचे बैठा हुआ है ना ये चूजा, ये भी क्या होगा, जंप लगा के अभी ऊपर जाने की कोशिश करेगा, ये बल्कि इस साइड पे है, थोड़ा सा मैंने पीछे की तरफ, यस यहाँ पे है। अब देखें यहाँ पे आए ना ये वाले, तो ये थोड़ा सा नीचे हो गया, ये देखें, ठीक है। ये अभी मैंने क्या किया, इसका साइज क्या कर दिया, नीचे कम किया, इसका मतलब मैंने इसको स्क्वीज किया। ये जो राइट साइड पे है चूजा, इसको देखें नीचे की तरफ गया, इसने एनर्जी इकट्ठी की, अब ये जंप लगा के ऊपर की तरफ जा रहे हैं, और यहाँ पे देखें इसका साइज बड़ा हो रहा है, यहाँ पर इसका साइज क्या हो गया, बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे अब ये वापस ये, ये देखिए, अब यहाँ पे देखेंगे ये क्या हुआ है, चिपटा सा हो गया है। मतलब ये एक एनिमेशन के रूल में आता है कि ये दिखने में जो चीज़ है ना वो अच्छी लगे, ठीक है। ये देखें यहाँ पे अभी नीचे की दोबारा वापस आया तो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ गया। तो मैंने इसको क्या किया है, लंबाई में बढ़ाया है, तो यहाँ पे इस तरह की वो चीज़ें अप्लाई होनी है, ठीक है। मेरा ख्याल है अब आपको आइडिया हो गया होगा कि जब भी कोई चीज़ जंप करेगी या ऊपर से नीचे की तरफ आएगी, जैसे हमने बॉल की एग्जांपल ली थी, तो इस तरह की चीज़ें अप्लाई होनी है इनके अंदर, कहीं ना कहीं अप्लाई होती हैं, ठीक है।
अच्छा एक क्वेश्चन था शानी भाई, ये एक चूजा जो है इसके मतलब पाँव भी है, इसका हेड भी है, इसका बाकी बॉडी भी है, इसकी आंखें भी हैं, मुंह भी है।
जी जी, हाँ हाँ,
तो अगर दूसरा चूजा है उसकी भी ये सारी चीजें अलग से हमने लेयर में बनानी होगी।
नहीं नहीं नहीं, ये एक ही, ये, ये एक ही चूज़ है, ये एक ही चूज़ है जिसकी मैंने अभी तकरीबन हंड्रेड कॉपीज बनानी है।
तीसरा चूजा होगा उसकी भी अलग।
अभी मैंने चार बनाई हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। ये एक ही चूज़ है, ठीक है, ये ज़्यादा चूज़े नहीं है, ये एक ही चूज़ है, उसकी मैंने कॉपीज बनाई है। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको ऊपर बढ़ाता हूँ, ऊपर बढ़ाता हूँ, यहाँ पे आपको नजर आएगा। ये टॉप पे देखें, ये चिकन कॉपीज है। देखें पहली यहाँ पे अगर आपको ये नजर आ रहा हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है chicken copy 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 copy, इसका मतलब है ये एक लेयर की तीसरी चौथी मरतबा कॉपी है। उसके नीचे भी लिखा हुआ है chicken copy chicken copy copy, इसका मतलब दूसरी कॉपी है। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये तीसरी कॉपी है बेसिकली। उसके बाद ओरिजिनल जो है वो ये वाली है जिसके ऊपर मैंने अभी क्लिक किया हुआ है, एक उसके नीचे चिकन कॉपी है। बेसिकली मैंने एक मरतबा बनाया है, ठीक है, मैंने ये चूजा एक मरतबा बनाया है, ज्यादा मरतबा नहीं बनाया, ठीक है। बस मैंने क्या कर लिया, उसकी मैंने एक कॉपी बनाई। जैसे मैंने अभी आपको कुछ एक वीडियो शेयर की होगी, अगर आपको याद होगा, मैंने एक वीडियो शेयर की थी जिसमें बर्ड्स उड़ रहे थे, दिखाई थी मैंने एक वीडियो, नहीं नहीं मेरे चैनल के ऊपर पड़ी हुई है, सॉरी। वो मैंने एक बर्ड बनाया था, बाकी बर्ड मैंने क्या करी उससे कॉपी करके बनाए थे। मैं आपको वो वीडियो शेयर कर दूंगा, ठीक है। अब देखें इस, इसके ऊपर क्या किया मैंने, इस चिकन का ये बॉडी बनाई है। मैं आपको थोड़ा सा बिगर इन साइज करके दिखा देता हूँ ताकि आपका आइडिया। देखें अब इस मैंने पूरे चूजे को दो हिस्सों में तोड़ा है। एक मैंने क्या किया है, एक के ऊपर बॉडी बनाई है, ऊपर लिखा हुआ है चिक, चिक बेसिकली बॉडी है, उसके नीचे क्या है सिंबल में फीट्स हैं इसके। अब देखें मैं अगर ऐसे करूंगा तो ये फीट अलग से मूव कर रहे हैं, ठीक है। ये देखें ऐसा कुछ है, इसके ऊपर ये सिंबल है। और जबकि अगर मैं इसको हाइड करता हूँ, ऊपर वाले को ऑन करता हूँ, तो इसमें क्या किया गया, बॉडी बनाई गई और आईज को एनिमेट किया गया, बस, और कुछ भी नहीं है। ये देखें बस ये आईज हैं ऐसे, ठीक है, बाकी कुछ भी नहीं है यहाँ पे। सिंपल सी चीज़ है, मैंने एक मरतबा इसको क्रिएट की है। अब मैं इसको 50-60 मरतबा यूज़ करूंगा तो चूजे ही चूजे कर दूंगा। अब लोगों को देखने में लगेगा ओ हो हो क्या बात है, चूजे उठ रहे हैं, हालांकि एक ही चूजा है ये, ठीक है। तो <laughs> ये डिज़ाइनर के पीछे क्या होती है, मेन जो एनिमेटर्स होते हैं ना, जो, जो ये चीज़ें बना रहे होते हैं, उनकी कारस्तानी होती है। ये बेसिकली सिंबल है। मैंने सिंबल की जो वीडियो शेयर की थी उसमें मैंने आपको बताया था कि आप सिंबल को किस तरह एडिट कर सकते हैं, सिंबल को रीयूज़ कर सकते हैं और उसके कलर चेंज कर सकते हैं। वो सब कुछ उस वीडियो के अंदर था। शायद उस वक्त वो एप्लीकेशन नहीं थी तो इसीलिए आपको थोड़ा सा आ, उस, उस तरह समझ नहीं आया होगा जो अभी आपको बाद में आने वाला है, अगली आने वाली वीडियोस में।
क्लियर है जी।
ओके ओके जी। और जी
ये बैकग्राउंड वगैरह आपने खुद डिज़ाइन किया या फिर कहीं से उठा?
नहीं नहीं मैं नहीं डिज़ाइन करता। असल में इस तरह की जो चीज़ें हैं ना जिसमें छोटे बच्चों का कंटेंट है उसके अंदर मैं कभी भी यूज़ नहीं करता, खा, ख़ास तौर पे मतलब मैं अपना कोई भी चीज़ नहीं बनाता। मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने इसको पिक्साबे से लिया है। बेसिकली यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर है, तो ये देखें ये पड़े हुए हैं जो मैंने पिक्साबे से लिए हैं और ये फ्री हैं सारे के सारे। मैंने ये वाला यूज़ किया है, ठीक है, ये वाला यूज़ किया है, ठीक है, ये वाला यूज़ किया है। आवाज़ आ रही है मेरी आप तक?
आ रही है।
जी आ रही है।
ओके देखिए मैंने क्या किया, बैकग्राउंड के ऊपर एक मतलब बैकग्राउंड लेयर यहाँ पे रखी है।
जी आ रही है सर, आ रही है।
बैकग्राउंड लेयर रखने के बाद देखें आप इस, इसके ऊपर आपको डॉट्स नजर आ रहे होंगे, यहाँ पे डॉट्स नजर आ रहे हैं ना ये वाले। इसका मतलब मैंने इसके ऊपर कंट्रोल बी करके इसको ब्रेक अपार्ट कर लिया है। ब्रेक अपार्ट करने के बाद मैंने क्या किया, लेसो टूल लिया। जैसे अगर मुझे दिखाना हो कि ये दरख्त जो है ये इस बच्चे के आगे कहीं दिखाना है कहीं पर, या कोई ऐसी चीज़ मैंने इसके आगे दिखानी है, तो मैं क्या करूँगा, जस्ट लेसो टूल से वो चीज़ सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। उसको कट करने के बाद क्या करूँगा, इसको यहाँ से मैं इसकी कॉपी जनरेट कर लूँगा। मैं कंट्रोल सी कर रहा हूँ अपने कीबोर्ड से। कंट्रोल सी करने के बाद मैं एक लेयर लूँगा, ठीक है। एक और मैं चलें टॉप पे जाके एक लेयर लेता हूँ। यहाँ पे लेयर लेने के बाद मैं लेयर ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल we कर देता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए अब ये जो है पीछे भी है, ये इस बच्चे के आगे भी है। अब जितना पार्ट मुझे इसमें से रिमूव करना होगा मैं इसको बैठ के थोड़ा सा क्या करूँगा, सिलेक्शन बना लूँगा। जैसे यहाँ पे मैजिक वॉन्ड टूल है, मैं यहाँ पे इसकी सिलेक्शन बना के इसको क्या कर लूँगा, यहाँ से रिमूव कर लूँगा, जैसे ये देखें, ठीक है। तो अब क्या होगा, ये दरख्त एक अच्छा सा एक इसके लुक देना शुरू कर देगा। अभी तो मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल दी है, ठीक है। तो आप इसके पार्ट्स को, वो वाले जो पार्ट्स हैं जो गैर ज़रूरी हैं उसको कट कर लेंगे और इस तरह जो है आप इस पिक्चर को भी आप क्या कर सकते हैं, ऐसे बच्चे के सामने या इर्द गिर्द कहीं पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे चूज़े के आगे आ गई है अब ये, अब यहाँ से अगर चूज़ा आएगा तो ऐसे लगेगा ये थ्री डी लुक दे रहा है कि जो चूज़ा है वो इस दरख्त के पीछे से आ रहा है। अब देखें देखने वाले को तो ऐसे लगेगा ये देखें चूज़ा इसके पीछे से आ रहा है, ऐसे ना अच्छी सी लुक दे रहा है ये देखें, ठीक है। तो ये इस तरह यूज़ किया गया इसको। तो जो जो पार्ट मैंने इसके ऊपर रखना था वो मैंने कुछ इस तरह शो कर लिया, ठीक है।
जी सर आ गई है।
जी जी आ गई।
ओके ओके गुड गुड।
आ गई।
मैं बल्कि इसको सेव कर लेता हूँ, मुझे ये दरख्त अच्छा लग रहा है, मैं इसको नहीं डिलीट करने वाला, मैं ये फाइनल के अंदर भी यूज़ करने वाला हूँ। आपको समझाते समझाते नई जो लुक है ना वो थोड़ी सी अच्छी लग गई है, तो मैं इसको ऐसे यूज़ करने वाला हूँ। खैर, तो और कोई क्वेश्चन हो आपका? आ, अच्छा, हम इस इसके ऊपर बात कर रहे थे कि ये सारी चीज़ें ना अभी आपको नेक्स्ट लेवल जो है, लेवल टू जो है, उसके अंदर सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। मैं आपके सामने एक लाइव वीडियो तैयार करूंगा, ठीक है, जैसे आ, मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस आती हैं, शहरम की आज आज वीडियो आई थी शहरम की भी, ठीक है। तो इसी तरह मैं आपके सामने एक लाइव वीडियो तैयार करूंगा आपके सामने ही, और फिर मैं उसको यूट्यूब चैनल के ऊपर डालूंगा। तो मेरा ख्याल है वो लाइव देखते हुए और फिर वो चैनल के ऊपर आएगी, वो देखेंगे कि क्या रिजल्ट लाती है, तो वो सारी चीज़ें वहाँ से समझ आ जाएंगी, ठीक है।
Okay sir okay thank you.
मतलब उसमें मैं स्क्रैच से लेकर, मतलब उसका हमने स्क्रिप्ट तो लिख लिया हुआ है, स्क्रिप्ट वही यूज़ करने वाला हूँ जो हमने सिक्स वीडियो में लिखा था, ठीक है, वही वाला हम यूज़ करके फिर हम उसमें क्या करेंगे, वॉइस ओवर भी करूँगा, ठीक है। उस वॉइस ओवर में आपने हंसना नहीं है, क्योंकि मैं <laughs> उसमें अपने ओरिजिनल जैसे मैं वॉइस ओवर करता हूँ उसी लुक में मैंने वो किया है, ठीक है। आपको लगेगा बड़े मज़े का है यार ये, ठीक है। तो आपने जब भी वॉइस ओवर करना है आपने फुल एनर्जी के साथ करना होता है, आप समझें कि आप खुद ही एक्टर हैं, ठीक है। आप उस सीन के अंदर खुद समा जाएं और देन आप जब उसका वॉइस ओवर करेंगे, फिर आप उसके करेक्टर डिज़ाइन करेंगे, फिर उसके बाद आपने आ, करना होगा उन करेक्टर्स को हल्का फुल्का सा सेट करना है, फिर आइज़ एनिमेट करनी है, फिर माउथ उसके ऊपर लाने हैं, फिर हम उसमें वो वॉइस ओवर शिफ्ट करते हैं और वॉइस ओवर के अकॉर्डिंग हम लिप सिंकिंग करते हैं और देन जो है हम उसको एनिमेट करते हैं और फाइनली हम इस में से एक्सपोर्ट करेंगे, फिर हम उसका थंबनेल जनरेट करेंगे, ठीक है। थंबनेल जनरेट करके फिर हम उसको एडिटिंग करेंगे उसकी प्रीमियर के अंदर, वो मैं आपके सामने सारा कुछ आपके सामने ही होगा, मतलब किसी को अगर एडिटिंग नहीं भी आती तो वो भी अब सीख जाएगा इससे। फिर उसके बाद मैं अपलोडिंग करूंगा और अपलोड करते हुए हम उसकी एसईओ कैसे करनी है वो भी इसी के अंदर शामिल है, और एसईओ कर, करते हुए कौन कौन से टूल्स यूज़ करने हैं वो भी इसी के अंदर शामिल है। कैसे आपने वो कीवर्ड्स ढूंढने होते हैं, कैसे आपने टैग्स लगाने होते हैं, अगर आपको पहले से आता है वेल एंड गुड, अगर नहीं आता तो जो मेथड मैं यूज़ करता हूँ वो आप भी यूज़ करेंगे तो उसके उससे ये होता है कि व्यूज़ बढ़ जाते हैं। तो आपका चैनल अगर दो चार वीडियोस भी हैं ना, उसके साथ भी व्यूज़ बहुत आते हैं, जिसकी वजह से सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं। तो ऑफकोर्स हमें तो यही चीज़ें चाहिए होती हैं, ठीक है। तो अभी मैंने काफ़ी अरसे से अपने जो मेन चैनल है उसके ऊपर वीडियोस अपलोड नहीं की, क्योंकि मैं अभी प्रोजेक्ट्स में ही बिजी हूँ। तो अब मैं थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ कि उस चैनल के ऊपर दोबारा से वापस आ जाऊँ। अभी वो डेड पड़ा हुआ है चैनल, ठीक है, छः चार महीने हो गए मैंने वीडियो डाली, तो उसके बाद मैं उसके ऊपर से गायब हूँ, टाइम ही नहीं मिलता, इतना ज़्यादा बिजी हूँ अभी प्रोजेक्ट्स में।
खैर कोई इशू नहीं है, कोई इशू नहीं। तो ये सब कुछ आपके सामने हो रहा होगा, सही है? सामने
सर मैंने आपको ना एक शार्ट से क्लिप सेंड किया है ग्रुप के अंदर, वो चेक कीजिएगा, करके ठीक डिजाइन हुआ है तो शार्ट ये बस मैं आपको सेंड।
मैं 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 अभी चेक कर लेता हूँ, अभी चेक कर लेता हूँ। ये आपने इलस्ट्रेटर के ऊपर किया है, राइट?
जी ऐसे ही है।
हाँ जी ठीक है, बस इसको ना थोड़ा सा ये खतरनाक लग रहा है <laughs> ठीक है तो
जी ऐसी ही है, लेकिन थोड़ी सी डेंजरस ही है, बट कर लूंगा सर वो भी।
<laughs> हाँ लेकिन ड्राइंग अच्छी की है आपने, ठीक है। अभी इसको मज़ीद बढ़ाओ। मैं जो मैंने आपके पास, पास जो बुक्स भेजी थी ना, वो आप अगर अगर आप उसको थोड़ा सा टाइम दो ना, दस पंद्रह मिनट भी अगर टाइम दो, तो आपको लगेगा कि यार उसमें आपको ऐसी ऐसी टेक्निक्स बताई गई हैं कि उससे जो ड्राइंग है ना बहुत आसान हो जाती है, ठीक है।
जी जी। जी जी। ओके ओके सर।
हाँ उसको ज़रा सा टाइम दे के देखो।
असल में सर वो जो है ना अ, ये मैंने बनाया था उसके अंदर पेन टूल के साथ जो है ना, तो जी जी इसी वजह से तो मुझे जो है ना
अच्छा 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 अच्छा। आपके पास टैबलेट आपके पास टैबलेट नहीं है?
नहीं टैबलेट नहीं है, इसी वजह से मैंने आपसे पूछा तो बाकी वो जब बाय कर लूंगा तो फिर अच्छा कर लूंगा इंशाल्लाह।
जी असल में आपके पास ना टैबलेट के अंदर ना एक ऑप्शन होता है जिसको कहते हैं विंडोज इंक का ऑप्शन, ठीक है। वो विंडोज इंक का जो ऑप्शन है वो आपको बेसिकली हेल्प प्रोवाइड करता है, आपको हेल्प करता है।
जी जी।
ऐसे ही आप डिज़ाइन कर रहे होते हैं, बना रहे होते हैं, जैसे आप कागज़ के ऊपर लिखते हैं, सेम वैसे ही। इवन वो चलता भी उसके ऊपर ऐसे ही है जैसे आप कागज़ के ऊपर लिखते हैं ना, थोड़ी सी पुश देकर थोड़ा सा रुक रुक के, ये वैसे ही है।
जी जी, ओके ओके सर।
अभी
प्रेशर सेंसिटिविटी काम करती है उसके साथ।
जी
प्रेशर सेंसिटिविटी काम करती है उसके साथ ना, इनके साथ।
हाँ जी, प्रेशर सेंसिटिविटी काम करती है। और मैं ख़ास तौर पे ये देखें मेरे पास भी ये है ना, तो मैं इसी के ऊपर ये विंडोज़ इंक का ऑप्शन मैंने ऑन ही रखा होता है हमेशा, ठीक है। इसके ऊपर थोड़ा सा मतलब रफ लुक आती है। रफ लुक का मतलब है जैसे हम पेज के ऊपर लिखते हैं, और बड़ा मज़ा आता है इसके ऊपर लिखते हुए। तो ये आप यूज़ करेंगे तो फिर आपको लगेगा कि यार ये डिज़ाइनिंग जो है ना उसके ऊपर ज़्यादा आसान है टैबलेट के ऊपर एज़ कंपेयर टू आप अगर इलस्ट्रेटर के ऊपर जाएंगे तो वो भी आसान है। बट ये है कि मुझे कभी भी फोटोशॉप के ऊपर डिज़ाइनिंग अच्छी नहीं लगी। मैं कभी जब स्टार्ट किया था ना तब मैं बनाता था, जब मुझे आइडिया नहीं था कि करेक्टर्स कैसे बनते हैं, मुझे ये भी नहीं पता था Adobe animate क्या चीज़ होती है, ठीक है। मैं क्रीटा के ऊपर किया करता था ये ये डिज़ाइनिंग, करेक्टर डिज़ाइन करता था। फिर मुझे एक दिन किसी ने एवं ही मैं उसके ऊपर सर्च कर रहा था यूट्यूब पे, तो मुझे ये 2020 की बात है जब कोरोना आया था, तब मुझे आइडिया हुआ अच्छा Adobe animate के अंदर भी इस तरह की चीज़ें बनती हैं। तो मैंने फिर तब से इसको टाइम देना स्टार्ट किया। तो खैर ये तो चीज़ें with the passage of time आगे बढ़ती हैं। जो मैंने इतना सारा टाइम जो है ना वो लर्निंग में ज़ाया किया है, मेरा ख्याल है वो अब आपका ज़ाया नहीं होगा, आपको साथ के साथ ही चीज़ें आइडिया होती जा रही हैं, ठीक है। मैं तो मुझे तो सच में मुझे तो ये था कि मैं टीचिंग कर रहा था एक स्कूल में, तो मेरे पास ना पैसे थे और ना ही मुझे कोई सिखाने वाला था, तो मैं फिर इसके ऊपर सीखते सीखते मेरे को ढाई तीन साल लग गए मुझे।
बेशक ऐसी ही है।
अब इसीलिए मैं चाहता हूँ कि जो मुझे टाइम लगा है वो बाकियों को ना लगे, जो मुझे तीन साल लगे हैं वो तीन महीने में बाकी लोग सीख लें। खैर अभी तो बहुत कुछ आने को है, अभी हमारे अलेवन मिनट्स।
एक बात पूछूं?
जी जी हुक्म करें, हुक्म करें।
आप जो क्लाइंट वगैरह है वो कहाँ कहाँ से लेते हैं?
क्राइम क्राइम वगैरह?
मतलब क्लाइंट क्लाइंट फ्रीलांसिंग के अलावा।
अच्छा क्लाइंट वगैरह, क्लाइंट। अच्छा ऐसा होता है कि जब आप ना, अब मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, जब आप अपना कोई काम ब- करते हैं ना, आप उसको ना शोकेस ज़रूर किया करें। शोकेस करने का मतलब है आप यूट्यूब चैनल बनाएं, चाहे वो मोनेटाइज हो या ना हो, ठीक है। आ, आपको लगता है कि यार मेरे चैनल मोनेटाइज नहीं हो तो मैं पैसे नहीं कमा रहा, ऐसा नहीं है। आपको बहुत सारे नीचे ना क्लाइंट्स राब्ता करते हैं, मतलब वो देखते हैं कि आ, ये चीज़ कहीं किसी ने कोई कोई नहीं बना सकता, तो क्या ये बंदा बना पाएगा? क्योंकि जो बड़े क्लाइंट्स होते हैं ना वो यूट्यूब चैनल ज़रूर देख रहे होते हैं, जो आ, ख़ास तौर पे एनिमेशंस के होते हैं, अगर उनका काम एनिमेशंस का है। तो मुझे वहाँ से कोई पाँच छः लॉन्ग टर्म वो क्लाइंट्स मिले हैं, ठीक है। एक तो ये है। दूसरा ये है कि with the passage of time आपको बहुत सारे जो लोग हैं ना, जब आप अपनी फेसबुक के ऊपर अपनी चीज़ें पेस्ट करते हैं, या आप जैसे मान लेते हैं एक दो चार एनिमेटर्स हैं और आप भी एनिमेटर हैं, आपने अपना फेसबुक पेज बनाया है, उसके ऊपर आप अपनी जो चीज़ें बना रहे हैं वो डालते हैं, तो बहुत सारे लाइक माइंडेड जो पीपल होते हैं ना वो आपको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। जब एक जैसी कम्युनिटी आगे बढ़ती है ना, वहाँ से कोई ना कोई लोग निकल आते हैं, तो वो कहते हैं हमारे लिए ये काम कर दें, ये कर दें, ये कर दें, ये कर दें, तो मैं कहता हूँ ठीक है, ठीक है, आपकी हेल्प करते हैं कुछ, आप उनकी हेल्प करते हैं, तो इस तरह एक कम्युनिटी बनती है। बट ये टाइम लगता है, मतलब आपको साल लग जाएगा इसमें। मैं ये नहीं कहता कि बड़ी कंपनीज आपको अप्रोच नहीं करेंगी, करती हैं, ठीक है, बट ये है कि आपका काम पहले शोकेस होना चाहिए, ठीक है, ठीक है,
सर मैं आपको अपना थोड़ा सा काम दिखाता हूँ तो आप देखें फिर उसके मुताबिक अगर कोई और तो फिर मुझे बता दें क्लाइंट।
ठीक है। आप मुझे सेंड कर दीजिएगा, मैं उसको देख लूँगा। अब अब तो माशाल्लाह हम हाँ मुझे लिंक वगैरह सेंड कर दें, मैं उसको फ्री होके देख लूँगा।
यहीं पे शेयर कर दूँ?
एक बेसिकली हम भी अगर काम कर रहे हैं,
वैसे अपलोड तो नहीं हुआ कहीं मैंने अभी बनाई पोएम एक बनाई थी।
ठीक है, कोई मसला नहीं है, नो प्रॉब्लम, आप बेफिक्र हो जाएं, आप आप एतबार कर सकते हैं मुझ पे। <laughs> ठीक है,
नहीं आपके न, यहाँ पे दिखाऊं या आपके नंबर पर भेज दूँ आपके पर्सनल?
मुझे वो तो सेंड कर दीजिएगा, सेंड कर दीजिएगा, नो प्रॉब्लम, मैं देख लूँगा उसको।
ठीक है।
जो अगर उसमें कोई गाइडेंस की ज़रूरत होगी वो बता दूंगा, अदरवाइज़ मुझे लगा कि हाँ आप काफ़ी अच्छा पहले से काम कर रहे हैं, तो फिर इस तरह के छोटे मोटे क्लाइंट्स आते रहते हैं। जैसे अभी कुछ दिन पहले मेरे पास, अभी तीन दिन पहले एक ना ऐड बनाना था, तो वो मैं उन, उनके मैंने कमर्शियल नहीं की क्योंकि उसी शाम को मेरी डेडलाइन थी एक प्रोजेक्ट की, मैंने वो देना था, और उन्हीं उनको भी उसी शाम को ही कमर्शियल चाहिए थी, तो मैंने उनकी नहीं की। तो इस तरह के अगर प्रोजेक्ट्स आते हैं तो फिर मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। आपका काम देख के अगर मुझे लगा कि हाँ आप वाकई बहुत अच्छा काम करते हैं, फिर मैं आपकी उस क्लाइंट से बात करवा दूंगा, ठीक है।
नहीं थोड़ा बहुत गुजारा कर लेता हूँ इतना अच्छा भी तो नहीं है मेरा काम। मैं आपको सेंड कर दूंगा अभी।
देखो आप ना, आप कोई दस पंद्रह दिन बीस दिन या महीना लगाओ, टिक के लगाओ और अच्छी डिजाइनिंग करो, मतलब आप अपने लिहाज से एंड कर दो, ठीक है। उसमें फिर भी गलतियां रह जाएं तो वो तो किस्मत है फिर, लेकिन ये जब आप अपनी एक, जिसे कहते हैं हंड्रेड परसेंट देते हैं तो फिर कोई इशू नहीं होता उसमें।
नहीं इसमें हम्म, मेरा इसमें वैसे डेढ़ साल तो हो गया Adobe animate पर। वो कर तो लेता हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अब जैसे ही मेरी मैं, मुझे आया कोई, मैं आपको ना, मैं एक्चुअली मेरी एक सामने दीवार है, उसके ऊपर मैं नाम लिख लेता हूँ जिनको ना का, काम चाहिए होता है, जो दोस्त हैं, तो मैं उनके साथ share कर देता हूँ। मैं आपका नाम भी उस लिस्ट में ऐड कर लेता हूँ, तो जब भी कोई इस तरह का आएगा तो मैं आपकी तरफ share कर दूंगा, ठीक है?
अच्छा। जी, शुक्रिया बहुत।
हाँ जी, Welcome welcome, कोई बात नहीं।
जी।
ये कम्युनिटी हमारी इसीलिए तो बनी है कि हम एक दूसरे की हेल्प कर सकें, ठीक है?
जी।
ओके, बाकी मेरा ख्याल है अभी हमें कितने मिनट की वीडियो का उन्होंने कहा था, तीन मिनट और रह गई हैं, ठीक है? कोई है क्वेश्चन तो आप पूछ लें, नहीं तो फिर हम रिज्वाइन कर लेते हैं, अगर नहीं है, अगर है क्वेश्चन तो, नहीं तो फिर हम इसको यहीं पे एंड कर देते हैं।
अ
नो सर, क्लियर है।
चलें चलें, ठीक है जी। आ, मेरा ख्याल है शरीफ भाई कुछ पूछना चाह रहे हैं आप।
नहीं, नहीं, एंड कर दिया आपको, ठीक।
चलें ठीक है, चलें फिर हम, आप मुझे share कर दीजिएगा, मैं उसको देख लूँगा। या अभी अभी बेसिकली मेरा जो है ना, मे, मेरा मेरे माइंड में ये है कि अभी लेवल टू आप कर लें ना, उसके अंदर रिगिंग भी है, उसमें सब कुछ है, तो फिर आप इस काबिल हो पाएंगे कि आप बड़े प्रोजेक्ट भी आते हैं तो उसमें आप, आपको मैं अपने साथ मिला लूँ और मिल के काम कर लें, ठीक है?
ठीक है, मैं आपको भी share करता हूँ।
तो मेरा ख्याल है अभी तकरीबन कोई पच्चीस दिन और लगेंगे आपको, बीस पच्चीस दिन, तो फिर आपको किसी भी तरह तरह का कोई चीज़ आएगी ना तो अब आप रेडी हो चुके होंगे उसके लिए।
जी, जी, जी।
जो लेवल, हाँ जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
ठीक है, फिर भी मैं आपको देखता हूँ और share कर देता हूँ, आपको काबिल लगता है तो फिर आप बता दीजिए।
जो लेवल थ्री है ना, उसमें हम एच टी एम एल सीखेंगे। एच टी एम एल का मतलब है कोडिंग के थ्रू या कोडिंग हम share करना सीखेंगे कि वो उस, उसमें किस तरह एनिमेशन हम share कर सकते हैं अपने क्लाइंट के साथ। कोड share करेंगे तो एनिमेशन share हो जाएगी उसमें, ठीक। वो वो हमारा थोड़ा सा डिफरेंट होगा, वो हमारा बहुत बड़े बड़े टेक कंपनीज के लिए होगा वो, ठीक है?
अच्छा। जी।
चलें, ठीक हो गया। Thank you so much for joining. इंशाल्लाह फिर हमारी बात होती है नेक्स्ट वीडियो में जो हमारी कल आने वाली है, ठीक है? तो इंशाल्लाह फिर बात होती है, ठीक है? Take care, thank you so much.
Thank you जी, अल्लाह हाफ़िज़।
ठीक है, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़,
हाफ़िज़।
अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफिज़।